Delhi में Oxygen संकट पर अहम बैठक होगी। थोड़ी देर में ये बैठक शुरू हो जाएगी, लेकिन उससे पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल ने गृह मंत्री अमित शाह से बातचीत करी है। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, थोड़ी देर में उपराज्यपाल और केजरीवाल की बैठक होगी। लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल ने गृह मंत्री अमित शाह से बातचीत की है और आप सुनिश्चित किया है कि बिना रुकावट Oxygen की सप्लाई रहे Delhi के अंदर, क्योंकि Delhi ने ये डिमांड की थी कि Oxygen की कमी है। अगले छह से नौ घंटे के बाद लगभग चार से पांच ऐसे अस्पताल हैं जहां Oxygen बिल्कुल खत्म हो जाएगी। उसके बाद आज दो चीजें हैं, पहली अरविंद केजरीवाल और अनिल बैजल की फिर से बैठक होगी, Oxygen की कमी ले, को लेकर बातचीत होगी। आ, साथ ही साथ जो संक्रमण है उसको कैसे रोका जाए, तैयारी कैसे ठीक से और करी जाए, लोगों को दिक्कत ना हो, इसको लेकर बैठक होगी। साथ ही साथ उपराज्यपाल ने गृहमंत्री से बातचीत की है और सुनिश्चित करने करने की कोशिश कर रहे हैं कि Oxygen की सप्लाई Delhi में बिल्कुल भी बाधित ना हो। Delhi में कोरोना से और बिगड़े हैं हालात। Delhi में Oxygen की भारी कमी, अस्पतालों में कुछ ही घंटों की बची Oxygen, ये कहना है मनीष सिसोदिया का। Delhi सरकार ने केंद्र से मांगी Oxygen. चौबीस घंटे में अट्ठाईस हजार तीन सौ पंचानवे नए केस सामने आए हैं, दो सौ सतहत्तर मरीजों की मौत हो गई है। जी हां, मनीष सिसोदिया ने भी कहा है, अरविंद केजरीवाल ने भी कहा है, सत्येंद्र जैन ने भी कहा है कि Oxygen की भारी कमी है। Oxygen की कमी को लेके आप लगातार बैठकों का दौर चल रहा है, बातचीतों का दौर चल रहा है और कोशिश यही है कि Oxygen की जो सप्लाई है वो Delhi में बिल्कुल बिना बाधित हो। इसको लेकर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने बातचीत भी करी अमित शाह से और स्थिति यही है, केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, अट्ठाईस हजार तीन सौ पंचानवे केसेस हैं, एक सौ सत्तर लोगों की मौत है, Oxygen की भारी कमी है Delhi में।
पिछले एक हफ्ते से बार बार सेंट्रल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया है कि Delhi का कोटा बढ़ा दीजिए, मरीज बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। उस पर अभी कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया और आज हमारे साथ स्थिति यह है कि Delhi के बड़े बड़े अस्पतालों में आठ से दस घंटे की, बारह घंटे की Oxygen बची है। अस्पताल इस वक्त मरीजों को देखे, मरीजों की हालत कैसे ठीक की जाए उस पर देखे, या वो ये देखे कि सेंट्रल गवर्नमेंट कोटा नहीं बढ़ा रही है, अब हम Oxygen कैसे लें। तो मेरी सेंट्रल गवर्नमेंट से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आपने हमेशा आगे बढ़ के पूरे एक डेढ़ साल में कोरोना की इस लड़ाई में साथ दिया है। अभी भी Delhi को Oxygen की ज़रूरत है, Delhi के लोगों को, Delhi के अस्पतालों को Oxygen की ज़रूरत है, ज़्यादा Oxygen की ज़रूरत है। आप Delhi का कोटा बढ़ा दीजिए और जो कंपनियां हैं Oxygen सप्लाई करने वाली उनको कहिए कि तुरंत Delhi को Oxygen की सप्लाई सुनिश्चित करें।
सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं है, सारी जिम्मेदारी राज्यों की और जनता की है। तकलीफ की बात है, Oxygen और दवाइयां मार्केट में कब तक आएंगी? हॉस्पिटल्स के अंदर बेड कब तक बढ़ेंगे? ये मारामारी का मुकाबला भारत सरकार कैसे और कब कर पाएगी?
अपडेट बता दें आपको, Delhi में Oxygen की भारी संकट आ गया है। थोड़ी देर में अहम बैठक होनी है, थोड़ी देर में उपराज्यपाल और केजरीवाल की बैठक होगी। एल जी ने पहले ही गृह मंत्री से बातचीत कर दी है और सुनिश्चित करने की कोशिश की जा रही है कि बिना रुकावट Oxygen की सप्लाई रहे, Delhi में चालू रहे। Delhi सरकार ने मांग करी थी कि कई ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जहां छह से नौ घंटे की ही सिर्फ Oxygen बची है। उसके बाद थोड़ी देर में अरविंद केजरीवाल और अनिल बैजल जो कि उपराज्यपाल हैं, उनकी बैठक शुरू होने वाली है। सीधे चलते हैं ग्राउंड पे, जहां से हमारे संवाददाता पुलकित नागर जुड़े। पुलकित, बैठक कब शुरू होगी? उपराज्यपाल की बात हुई है गृहमंत्री से, कितना आप कह सकते हैं आवंटन हुआ है Oxygen का Delhi को?
देखिए, बैठक शुरू हो चुकी है। उपराज्यपाल और Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के बीच करीब तीन से चार बड़े अस्पतालों को, जिसमें एल एन जे पी अस्पताल है, गुरु तेग बहादुर अस्पताल है, इन इन अस्पतालों को Oxygen देर रात को मिली थी। प्राइवेट अस्पताल सर गंगाराम अस्पताल को भी Oxygen रात में मिली है, लेकिन उसके बावजूद भी एक बड़ी लंबी लिस्ट है जो ये बता रही है कि आने वाले सात से आठ घंटे में कई अस्पतालों में Oxygen की कमी शुरू हो जाएगी और उसी को देखते हुए ये बैठक अहम मानी जा रही है। इस बैठक में जो मुख्य मुद्दा है वो Delhi में Oxygen की कमी का है। इसके अलावा प्रवासी मजदूर जो लगातार Delhi से जा रहे हैं और तीसरा संक्रमण की दर, क्योंकि कल अट्ठाईस हजार से ज्यादा मामले Delhi के अंदर दर्ज हुए हैं और ये जो बढ़ोतरी है मामलों में उसे लेकर भी चिंता लगातार बनी हुई है।
हम्म
जी
पुलकित, लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल ने बातचीत करी है गृहमंत्री अमित शाह से भी, क्या बातचीत हुई है? क्या जो Oxygen की सप्लाई है उसको लेकर बातचीत हुई है और कितना आवंटन हुआ है, कितने मैट्रिक टन का आवंटन हुआ है Oxygen को लेकर Delhi को?
देखिए, Delhi को करीब चौबीस घंटों के लिए सात सौ मैट्रिक टन Oxygen की जरूरत होती है, जिस तरीके से स्वास्थ्य मंत्रालय लगातार बता रहा है। लेकिन पिछले कुछ घंटों में मात्र ढाई सौ से तीन सौ मैट्रिक टन Oxygen Delhi के पास थी और अब तीन अस्पताल मात्र, जिसमें कि गुरु तेग बहादुर अस्पताल है, एल एन जे पी है और सर गंगाराम अस्पताल है, सिर्फ तीन अस्पताल ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि उनके पास आने वाले कुछ दिनों के लिए Oxygen पहुंच गई है। लेकिन उसके अलावा Delhi में करीब एक सौ पंद्रह प्राइवेट अस्पताल है और इसके अलावा सरकारी अस्पताल है, उनमें ज्यादातर में आने वाले कुछ घंटों के लिए Oxygen है, कुछ में दस घंटे के लिए, किसी में किसी में बारह घंटे के लिए, किसी में चौबीस घंटे के लिए, लेकिन बहुत बड़ा Stock नहीं है। उसकी रजत सबसे बड़ी वजह इस बार ये देखी जा रही है कि जितने भी लोग संक्रमित हो रहे हैं उनमें ज्यादातर लोगों को Oxygen बेड की जरूरत पड़ रही है, यानी कि Oxygen की जरूरत पड़ रही है। और यही वजह है कि तमाम राज्यों में Oxygen की कमी देखी जा रही है और Delhi भी इससे जूझ रहा है। तो अभी जब अनिल बैजल की बात हुई है, उसमें Oxygen को लेकर बात हुई है, संक्रमण को लेकर बात हुई है और प्रवासी मजदूरों को लेकर बात हुई है कि लोग लगातार यहाँ से जा रहे हैं और इसका असर ये होगा कि वो जिस राज्य में जाएंगे वहां संक्रमण फैलने का खतरा बना हुआ है। इन तीनों मुद्दे पर ही अब उपराज्यपाल और Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के बीच बातचीत चल रही है।
ठीक है
जी।
ठीक है पुलकित, आप नजर बनाए रखिए, जब ये मीटिंग खत्म होगी क्या कुछ निकल के आता है मीटिंग से, वापस आएंगे आपके पास इस अपडेट के लिए। फिलहाल के लिए शुक्रिया आपका।
आगे बढ़ते हैं। बी जे पी सांसद गौतम गंभीर का क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले पर, Oxygen की कमी को लेकर कैसे उन्होंने निशाना साधा है, आपको एक बार सुनवाते हैं।
पिछले साल से कोविड आया, कोरोना आया, आपने उससे लेके अभी तक कोई तैयारी नहीं करी, कुछ नहीं किया आपने। कि आप सिर्फ आते हैं, इतने बड़े बड़े भाषण देते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, और आज आप देख लो हाथ खड़े करके कहते हैं कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है, अपने आप देख लीजिए, आपके सामने ही होगा सब कुछ। कौन से Hospital ऐसा है जहां पर बेड अवेलेबल है? छह साल से सी एम है वो तो वो तो बड़ा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात करते थे, वर्ल्ड क्लास हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया Delhi में। छह साल से उनसे भी तो कोई सवाल पूछिए। सी एम साहब तो आके सब कुछ कह के चले जाते हैं, ये तो बताइए कि छह साल में कितने Hospital बनाए Delhi में।
गौतम गंभीर सवाल उठाते हुए कि आखिर Delhi में आम आदमी पार्टी की सरकार ने पहले से ये सब कुछ तैयारी क्यों नहीं करी थी। आगे बढ़ते हैं। पुणे के एक जाने माने अस्पताल में जब सिर्फ एक घंटे का Oxygen बाकी रह गया तो अस्पताल ने मीडिया के सामने आकर Oxygen की गुहार लगाई। अस्पताल में कई मरीज वेंटिलेटर और Oxygen पर है, लेकिन Oxygen की सप्लाई नहीं हो पा रही है।
माने अस्पताल में जब सिर्फ एक घंटे का Oxygen बाकी रह गया तो अस्पताल ने मीडिया के सामने आकर Oxygen की गुहार लगाई। अस्पताल में कई मरीज वेंटिलेटर पर हैं, लेकिन Oxygen की सप्लाई नहीं हो पा रही। पुणे के एक अस्पताल की ये तस्वीरें बेहद दर्दनाक हैं। Oxygen के सिलेंडर को आई सी यू तक पहुंचाने की अफरा तफरी नजर आ रही है, लेकिन अस्पताल के सामने बड़ी चिंता ये है कि Oxygen के सिलेंडर जल्द ही खत्म होने वाले हैं। जिस अस्पताल में कई कोरोना मरीज आई सी यू में भर्ती हैं, वहां Oxygen खत्म होने का मतलब अस्पताल भी जानता है और मरीजों के परिजन भी। जब सिर्फ एक घंटे का Oxygen ही बाकी रह गया तो अस्पताल के डॉक्टर्स ने मीडिया के सामने आकर Oxygen की गुहार लगाई।
जितना कोशिश करके उनको हम दे पा रहे हैं, maximum support we are trying to give, but we have only fifty minutes to one hour left. After one hour हम वो सपोर्ट नहीं दे पाएंगे।
कलेक्टर ने कब तक मिलेगा Oxygen बता कितने लोगों को शिफ्ट करने की तैयारी
कलेक्टर ने अभी फ़ोन किया है कि बीस सिलेंडर वो भेजेंगे। अब आने के बाद वो नहीं बता पा रहे कि कब तक।
कब तक?
ऑब्वियसली वो कोशिश करेगी जल्दी से जल्दी भेजे हमें। अभी हमारे पास अगर सिलेंडर्स पहुँचते हैं तो चार घंटे, अगर सिलेंडर्स नहीं पहुँचते तो एक से सवा घंटा।
पुणे के योग अस्पताल को Oxygen देने का भरोसा प्रशासन ने दिया, लेकिन Oxygen कितनी मिलेगी और कब तक मिलेगी, इसका दावा कोई नहीं कर सकता। मुमकिन है कि जो मरीज वेंटिलेटर और Oxygen पर हैं, उन्हें किसी और अस्पताल में भर्ती करना पड़े, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि तमाम कोशिशों के बावजूद महाराष्ट्र और पुणे के अस्पतालों में Oxygen की आपूर्ति क्यों नहीं हो पा रही है।
हमारे जो पूना महाराष्ट्र के जो भी पदाधिकारी है उनको हमने पूरी कोशिश करके इन्फॉर्म करके उनसे सहायता मांगी, मगर आज वो हतबल रहे, आज वो नहीं कर पाए। पिछले साल भर से उन्होंने काफ़ी कोशिश की, मगर आज वो भी हतबल रहे।
योग अस्पताल में ग्यारह मरीज वेंटिलेटर पर हैं और तेईस मरीज Oxygen सपोर्ट पर हैं। अगर Oxygen की सप्लाई जारी नहीं रही तो हालात नाजुक हो सकते हैं।
पुणे के अस्पताल में Oxygen खत्म हो गई तो वहीं मुंबई के कई वैक्सीन सेंटर पर वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। अस्पतालों ने अपने सेंटर के सामने बोर्ड भी लगा दिया कि वैक्सीन नहीं है। पूरी जानकारी दे रही है India news reporter Preeti Sompura.
Mumbai में एक बार फिर से वैक्सीन की किल्लत शुरू हो गई है। इस वक्त मैं बी के सी जंबो सेंटर में हूं और ये जो है पूरे देश का एकमात्र सबसे बड़ा वैक्सीनेशन सेंटर है। यहाँ पर देखिए कि बोर्ड लगा दिया गया है कि वैक्सीन नहीं है और साथ में ही जो है लोगों को भी कहा जा रहा है कि वैक्सीन का Stock नहीं है। इसके बाद जब वैक्सीन आएगा तभी उनको जो है यहाँ पर आना है। वैक्सीन का Stock कब आएगा इसके बारे में कोई भी जानकारी यहाँ लोगों को नहीं दी जा रही है। सिर्फ हेल्पलाइन नंबर जो है वो यहाँ लगा दिया गया है क्योंकि वैक्सीन ना होने के कारण जो है इस सेंटर को बंद कर दिया गया है। साथ में ही जो है ये भी कहा जा रहा है कि अगले एक दो दिन में जब वैक्सीन का नया Stock आएगा तब इस सेंटर को फिर से शुरू कर दिया जाएगा। ये बताइए, आपको पता था कि ये वैक्सीनेशन सेंटर जो है बंद कर दिया गया है, वैक्सीन अवेलेबल नहीं है?
नहीं नहीं
नहीं, I didn't know this.
आपको कब पता लगा कि आपको कोई मैसेज आया था?
Just fifteen minutes ago we got to know.
Yesterday I took uh, an appointment online and I was called to uh, Holy Family Hospital. I went there, they said it's out of stock. From there I went to Lilavati, they said out of stock and it was shut. Then I've come here just now and I'm seeing out of stock again. What are we coming to?
तो लोग जो है अलग अलग अस्पताल में जा रहे हैं, वहीं उनको बताया जा रहा है कि वैक्सीन का जो है स्टॉक्स नहीं है, जिसके बाद आज सवेरे नौ बजे जो है बी के सी का ये जो सेंटर है उसको बंद कर दिया गया है और साथ में ही यहाँ पर बोर्ड भी लगा दिया गया है कि वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। कैमरामैन रमेश के साथ Preeti Sompura, India news, Mumbai.
Vaccine की शॉर्टेज पर आपने ये रिपोर्ट देखी। महाराष्ट्र में ही हालत बहुत खतरनाक है, खासतौर पर सबसे बुरा हाल है मुंबई का। इन सब के बीच परेशान करने वाली बात यह है कि अभी भी लोगों की लापरवाही जारी है। रिपोर्ट देखिए।
राज्य में एक जगह जहां पे जल्द ही नए रेस्ट्रिक्शन के ऑर्डर्स आने वाले हैं, महाराष्ट्र गवर्नमेंट नए रेस्ट्रिक्शंस, नए रूल्स, नए नॉर्म्स लेकर आने वाली है और भी ज्यादा स्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्शंस, लॉकडाउन जैसा ही या लॉकडाउन ही, जहाँ पे आ, इन सारी चीज़ों की संभावना है। महाराष्ट्र मुख्यमंत्री खुद आ, आ, शायद लोगों से बात करेंगे इस पर, जहाँ पे इन सारी चीज़ों की संभावना है। उसी बीच हम देखते हैं आ, कि मुंबई की जो पब्लिक है, जैसे कि ये मलाड का एरिया है, आ, यहाँ पे आ, सात से ग्यारह का जो ग्रोसरी का टाइम है उसको ध्यान में रखकर आ, जो है लोग अब जगह जगह पे आ, जो है भीड़ दिखाई दे रही है। और वैसे ही कहीं पे ये सारे स्पॉट्स है वेजिटेबल मार्केट में, जहाँ पे लोग आ, एक साथ जो है जमा होकर इम्पोर्टेंट जो घर की चीज़ें हैं, घर का सामान है, वो लेने के लिए बाहर निकले हैं। ये देखा गया था कि पहले जो लॉकडाउन लाइक रेस्ट्रिक्शंस थे ब्रेक the chain के नाम के अंडर, वहाँ पे कई लोग बाहर निकल रहे थे। जब वजह पूछी जाती थी तो ये पूछी जाती थी कि वो कुछ सामान लेने निकल रहे हैं, घर का इम्पोर्टेंट और ग्रोसरी और खाना पीना ऐसा सामान, जिसको ध्यान में रखकर जो है सात से ग्यारह का ये नया गवर्नमेंट का ऑर्डर एग्जिस्ट हुआ है। और सात से ग्यारह ग्रोसरीज, बेकरीज और ये सारी जो खाने की चीज़ें हैं वो सात से ग्यारह उनका टाइम कट कर दिया गया है। और साथ ही में होम डिलीवरी भी आठ बजे के बाद अलाउड नहीं है, ये बताया गया है। मुंबई से कैमरा पर्सन राजू शर्मा के साथ मैं उर्वशी खोना, india news के लिए।
Oxygen की कमी पर हमने ये रिपोर्ट्स आपको दिखाई। अस्पतालों का क्या हाल है ये भी आपको बताया, जनता कैसे परेशान है, मुंबई में लॉकडाउन लगने वाला है, Delhi की हालत क्या है, Delhi में बैठक हो रही है, अमित शाह से एल जी ने बातचीत करी है। इस सारे अपडेट्स पर हमारी नजर रहेगी, लेकिन फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक से पहले इस वक्त की सुर्खियां।